Hello friends, welcome to study with crazy Guru. Friends, आज हम CRPF ट्रेड्समैन में जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, ड्राइवर, मैकेनिक्स और बहुत सारे पोस्टों पे निकला है, तो उस पर जो हम टेस्ट सीरीज का श्रृंखला स्टार्ट किए हुए हैं, तो टेस्ट सीरीज के श्रृंखला में सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान मीन्स जनरल नॉलेज का पॉलिटी का, पॉलिटी का क्लास नंबर टू डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि देखिए पॉलिटी का क्लास नंबर वन हम डिस्कस कर चुके हैं, पॉलिटी का जो क्लास नंबर टू है आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा। देखिए सिलेबस, एक बार सिलेबस के बारे में बता देते हैं। 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन आपको रीजनिंग से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। रीजनिंग से क्वेश्चन 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन आपको जीके जीएस से देखने को मिल जाएगा, जीके जीएस से देखने को मिल जाएगा। 25 क्वेश्चन आपको मैथमेटिक्स से देखने को मिल जाएगा और 25 क्वेश्चन जो रहेगा जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश का दोनों सेक्शन रहेगा, लेकिन आपको एक सेक्शन करना है तो आप लोग जनरल हिंदी का कीजिएगा क्योंकि वो ईजी रहता है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्लास वन आप जाकर देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर वन से टेन तक क्लास वन में हम पूरा डिस्कस कर चुके हैं। आज हम क्लास जो ए, मतलब जो क्लास टू में इलेवन से क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा का हिस्सा बना था। ठीक है, क्वेश्चन जो है वीवीआई क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन जो है ना एक बार आप देख लीजिएगा, इसका आंसर एक बार देख लीजिएगा, आपको खुद समझ आ जाएगा। तो क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा का हिस्सा बना था? तो उनका नाम क्या था? अम्मू स्वामीनाथन था। कौन थे? अम्मू स्वामीनाथन, मतलब ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे अम्मू स्वामीनाथन जो है 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र में से संविधान सभा के लिए चुने गए थे। ठीक है, उसके बाद देखिए स्वामीनाथन, स्वामीनाथन जी जो थे 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल थे। आपको पता रहना चाहिए जो भारत छोड़ो आंदोलन जो हुआ था वर्धा से स्टार्ट हुआ था मुंबई में 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को, तो ये भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अध्यक्ष के रूप में चुना गया था और इनके जो उपाध्यक्ष थे हरेंद्र कुमार मुखर्जी थे। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन जो था ना वीवीआई क्वेश्चन था, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य होते थे? बताइए, संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य होते थे? एक क्वेश्चन वीवीआई है, ठीक है, ये एग्जाम में पूछे गए हैं और आपसे भी पूछे जाएंगे। सेवन सदस्य थे, कितने? सात सदस्य थे, याद रखिएगा। तो देख लेते हैं इनके बारे में। देखिए क्या है, संविधान सभा की प्रारूप समिति में सात सदस्य थे। मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, ये याद रखिएगा। उसके बाद देखिए सात सदस्य कौन कौन थे आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो संविधान सभा के जो प्रारूप समिति थे उनके सात सदस्य कौन कौन थे? देखिए अल्लादी कृष्ण कृष्णा स्वामी अय्यर थे। कौन थे? अल्लादी कृष्ण स्वा-, कृष्णा स्वामी अय्यर थे। उसके बाद देखिए कौन है? एन गोपाल स्वामी थे। उसके बाद थे बी भीमराव अंबेडकर जी थे। उसके बाद के एम मुंशी जी थे। उसके बाद मोहम्मद सादुल्ला थे, बी एल मित्तर थे और डी पी खेतान थे। तो सातों आदमी का नाम, जो सातों व्यक्ति थे उनका नाम याद रखिएगा, जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, सदस्य थे। क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, थर्टीन क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है भारत का संविधान, भारत का संविधान फिल इन the blanks है किनके द्वारा हस्तलिखित है? मतलब क्वेश्चन पूछा गया है भारत का संविधान जो है किसके द्वारा हस्तलिखित है? तो ऑप्शन देख लीजिएगा क्या है, कन्हैया लाल मानिकलाल मुंशी नहीं, कि मतलब के, के एम मुंशी जी का नाम कन्हैया लाल मानिकलाल मुंशी जी है, याद रखिएगा। उसके बाद कौन है? बाबा साहेब गंगाधर खेर। उसके बाद कौन है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी है, प्रेम बिहारी नारायण राय, राज, रायजादा है। तो आपको पता रहना चाहिए भारत का संविधान जो है प्रेम बिहारी, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा हस्तलिखित है, मतलब ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो देख लेते हैं क्या है। भारत का संविधान प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा हाथ से लिखा गया है, मतलब हस्तलिखित है। रायजादा ने अंग्रेजी और हिंदी दोनों में तीन सौ पंचानवे मतलब 395 लेख, एट अनुसूचियां और संविधान की प्रस्तावना को हस्तलिखित करने में छः महीने का समय लिया था। और जो हस्तलिखित, जो भारत का संविधान जो लिखा गया था, हस्तलिखित किया गया था, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा जी के द्वारा लिखा गया था। तो ये क्वेश्चन भी, भी आई है, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होगा, लेकिन यहाँ पढ़े होंगे तो आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वीवीआई क्वेश्चन है और बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, आप लोगों को पता होना चाहिए। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? दिसंबर 1946 में हुआ था, अगस्त 1945 में, जनवरी 1950 में, जुलाई 1948 में। तो आपको पता रहना चाहिए जो संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी, पहली बैठक जो आयोजित हुई थी दिसंबर 1946 में। कब? दिसंबर 1946 में हुआ था। तो कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को जो संविधान सभा की पहली बैठक आयोजित हुई थी। डॉक्टर जो सच्चिदानंद सिन्हा जी थे, जो थे संविधान सभा के पहले अध्यक्ष थे, लेकिन बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, पर, जो प्रसाद जी हैं उनको अध्यक्ष चुन लिए, चुन लिया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन भी, भी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है? किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में, किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु क्या है? 35 साल है, 21 साल है, 25 साल है या 30 वर्ष है? तो आपको पता रहना चाहिए जो 15 का आंसर होगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि किसी राज्य का राज्यपाल यदि नियुक्त हो, नियुक्त, मतलब नियुक्त किए जाते हैं, क्या होते हैं? नियुक्त, नियुक्त किया जाता है, याद रखिएगा, उनका निर्वाचन नहीं होता है। मुख्यमंत्री का भी नियुक्त किया जाता है, ये सब याद रखिएगा। तो जो नियुक्ति किया जाता है आपको पता रहना चाहिए, उनका उम्र 35 वर्ष होना चाहिए।
कितना उम्र होना चाहिए? तो थर्टी फाइव ईयर मतलब पैंतीस वर्ष होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। और यदि प्रधानमंत्री यदि लोकसभा से होंगे तो उनका उम्र जो है आपका मतलब जो पच्चीस वर्ष होना चाहिए, और राज्यसभा से होंगे तो तीस वर्ष होना चाहिए, ये याद रखिएगा। और राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम उम्र होना चाहिए वो भी पैंतीस साल होना चाहिए, तो इतना आप लोग याद रखिएगा। देख लीजिए क्या है, किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा जो निर्धारित न्यूनतम आयु है पैंतीस वर्ष है, याद रखिएगा। प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। भारत के संविधान के जो आर्टिकल 153 है, आर्टिकल 153 में कहा गया, कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, याद रखिएगा। उसके बाद क्या है, संविधान के भाग सिक्स में 153 से 167 तक के जो अनुच्छेद है राज्य कार्य, जो राज्य कार्यकारिणी से संबंधित है, मतलब राज्य के संविधान से जो बात कही गई है वहाँ से संबंधित है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, भारत के संविधान ने कई संस्थागत विवरण और प्रक्रियाओं को अपनाया। क्या है, भारत के संविधान ने कई संस्थागत विवरण और प्रक्रियाओं को अपनाया। ऑप्शन ए है, कहाँ से लिया गया है, तो ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं। तो भारत सरकार अधिनियम जो है 1935 के द्वारा जो भारतीय संविधान है, भारत का जो संविधान है, वहाँ से बहुत सारे जो संस्थागत विवरण है वहाँ जो है संविधान में, भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। कौन सा संविधान से? भारत सरकार अधिनियम 1935 से। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। तो देख लेते हैं क्या है। देखिए, भारत के संविधान ने भारत सरकार अधिनियम 1935 से कई संस्थागत विवरण और प्रक्रियाओं को अपनाया है। भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषता इस प्रकार थी। क्या है? प्रांतीय द्वैध शासन का उन्मूलन, उन, उन्मूलन और केंद्र में द्वैध शासन की शुरुआत करना है। ये याद रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं। जो भारत सरकार अधिनियम जो 1935 की जो मुख्य विशेषताएं थी, क्या था? प्रांतीय द्वैध शासन का उन्मूलन, मतलब प्रांतीय द्वैध शासन को समाप्त करना और केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना करना था, याद रखना है, मतलब शुरुआत करना था। उसके बाद क्या है, यह अधिनियम भारत की स्वतंत्रता की दिशा में एक बड़ा कदम था। इसलिए ना बहुत सारे जो संवैधानिक जो विवरण है भारत सरकार जो अधिनियम 1935 से भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटीन क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या था, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय विशेषताओं और प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र और प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण के प्रावधान भी ए, मतलब शामिल किया गया है। तो समझ गए होंगे, आपको अभी भी आंसर बता दिए हैं, भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, संविधान सभा की कुल सदस्यता तीन सौ नवासी थी, जिसमें, जिसमें मतलब कितने रियास, रियासतों के प्रतिनिधि थे। तो एक क्वेश्चन भी, भी आई है, जो सदस्य थे तीन सौ नवासी थे, उसमें से 93, 93 जो रियासत के, जो रियासत थे उनके प्रतिनिधि थे, मतलब 93 ऑप्शन जो है ऑप्शन डी में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। संविधान सभा की कुल सदस्यता तीन सौ नवासी थे, जिसमें से दो सौ बानवे प्रांतों के प्रतिनिधि थे, 93 जो है आपका रियासतों के प्रतिनिधि थे और चार जो है दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा प्रांत था वहाँ का, कुर्ग और ब्रिटिश बलूचिस्तान के मुख्य आयुक्त प्रांतों में से एक प्रांतों में से थे। तो याद रखिएगा, देखिए तीन सौ नवासी सदस्य टोटल जो है संविधान सभा में तीन सौ नवासी सदस्य थे, उनमें से दो सौ बानवे जो है प्रांतों के प्रतिनिधि थे, 93 जो है रियासतों के प्रतिनिधि थे और चार जो है दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग और ब्रिटिश जो बलूचिस्तान के मुख्य आयुक्त प्रांत से प्रतिनिधि थे। तो ये याद रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपसे भी एग्जाम में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, संविधान सभा के सदस्यों ने, क्या है, संविधान सभा के सदस्यों ने कब मतलब, मतलब किस तिथि को भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। तो आपको पता रहना चाहिए 24 जनवरी 1950 को, मतलब ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब किए थे, 24 जनवरी 1950 को किए थे। तो देख लीजिए, संविधान सभा के सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। इसी दिन संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई थी। कब हुई थी, 24 जनवरी 1950 को हुई थी, याद रखिएगा। जिसमें से तीन सौ पंचानवे लेख थे, एट आठ कर, जो कार्यक्रमों थे और 22 भाग को शामिल किया गया था और उन पर हस्ताक्षर किए गए थे और सभी ने इसे स्वीकार किया था, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी? तो कब की थी, 1934 में, मतलब ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में आप लोग जानते होंगे, 28 दिसंबर कब किया गया था स्थापना, देखिए 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को, मतलब 28 दिसंबर 1885 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। और उस समय जो भारत के वायसराय कौन थे, क्वेश्चन में आपसे पूछे जाएंगे, तो उस समय जो भारत के वायसराय थे लॉर्ड डफरिन थे। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी का क्वेश्चन आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी का जो है आपका ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब नाइनटीन थर्टी फोर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी, याद रखिएगा। उसके बारे में और देख लेते हैं क्या था। देखिए उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन के जो अग्रणी नेता थे M N Roy, M N Roy द्वारा संविधान सभा के लिए एक विचार प्रस्तावित किया गया था और यह 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो आधिकारिक मांग है वो बन गई थी। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 पे आते हैं, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन क्या है? नियमों नियमों और सिद्धांतों के एक सेट को प्रस्तुत करने में मदद करता है। ठीक है, जो मतलब कौन सा जो मतलब फ्री इन ब्लैंक्स है, नियमों और सिद्धांतों के एक सेट को प्रस्तुत करने में मदद करता है, जिस पर देश के सभी लोग जिस तरह से देश पर शासन करना चाहते हैं उसके आधार के रूप में सहमत हो सकते हैं। क्या कहलाता है? संविधान कहलाता है, प्रस्तावना कहलाता है, दस्तावेज कहलाता है या अनुबंध कहलाता है। तो क्या कहलाता है? देखिए संविधान कहलाता है, मतलब ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या कहलाता है? संविधान कहलाता है। देखिए संविधान नियमों और सिद्धांतों का एक सेट प्रस्तुत करने में मदद करता है, जिस पर देश के सभी लोग जिस तरह से देश को शासित करना चाहते हैं उसके आधार के रूप में सहमत हो सकते हैं। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है वी वी आई है। एक दो क्वेश्चन और बता देते हैं, ठीक है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या है? 1946 में निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान का अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया था? सरोजिनी नायडू जी को बनाया गया था, सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था, एस सुब्रमण्यम अय्यर जी को बनाया गया था या सचिंद्र नाथ सन्याल जी को बनाया गया था। तो क्वेश्चन वीवीआई है, क्वेश्चन पूछा गया था उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान भारतीय संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया था? तो सच्चिदानंद सिन्हा जी, ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था, याद रखिएगा। तो देख लेते हैं, देखिए उन्नीस सौ छियालीस के दौरान भारतीय संविधान सभा के अंतरिम अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। वह आरा बिहार के रहने वाले थे। देखिए सच्चिदानंद सिन्हा जो, जी जो थे आरा बिहार के रहने वाले थे, याद रखिएगा। वह पेशे से एक वकील थे, लेकिन क्या होता है कि दो दिन बाद मतलब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष फिर से चुन लिया जाता है। सच्चिदानंद सिन्हा जी को जगह पे, सच्चिदानंद सिन्हा जी के जगह पे मतलब सच्चिदानंद सिन्हा जी को 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को अध्यक्ष चुना गया था। लेकिन क्या होता है कि दो दिन बाद मतलब 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को सच्चिदानंद मतलब राजेंद्र प्रसाद जी को अस्थायी संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 23 क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या था? भारत के संविधान सभा के मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको अभी भी बता दिए हैं, सरदार मतलब भीमराव अंबेडकर जी थे। कौन थे? भीमराव अंबेडकर जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 पे आते हैं। क्वेश्चन क्या था? देखिए क्वेश्चन, भारत में हर साल संविधान दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो आपको पता रहना चाहिए 26 नवंबर को। 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। देखिए, भारत के संविधान को अपनाने के उपलक्ष्य में हर साल 26 नवंबर को संविधान संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की संविधान सभा ने कब किया गया था स्थापना, मतलब इसको देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की संविधान सभा ने भारत के संविधान को अपनाया था और यह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मतलब जो भारत के संविधान को क्या किया गया था, भारत सरकार के द्वारा अपनाया गया था, लेकिन 26 जनवरी 1950 को इसे लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको बता भी दिए हैं, इसका आंसर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है इसी तरह आपका रेगुलर क्वेश्चन आते रहेगा और आप लोग Study with Crazy Guru जो चैनल है उससे जुड़े रहिएगा और ए, मतलब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।